So guys welcome to Play Console. आज की इस वीडियो में बात करेंगे Microsoft और Xbox के बारे में, क्योंकि Microsoft ने यहाँ पे एक नई strategy अपनाई है और आपको पता होगा Xbox Series X बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा था मार्केट में, PlayStation 5 से वो कम्पीट नहीं कर पा रहा था, तो इसीलिए Xbox ने एक बिगेस्ट स्टेप लिया है और इस स्टेप के थ्रू वो PlayStation 5 से कम्पीट करना चाह रहा है, इनफैक्ट PlayStation 5 को बीट भी करना चाह रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या स्टेप लिया है Microsoft ने और इस स्टेप को लेने से Xbox को क्या फ़ायदा होने वाला है। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इसी टाइप से मैं गेमिंग न्यूज़ वीडियोस लाता रहता हूं। जब first time Xbox Series X की अनाउंसमेंट हुई थी तो लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गए थे और वहां पे बताया गया था Xbox Series X 12 teraflops का एक मॉन्स्टर गेमिंग कंसोल है और बहुत हद तक ये बात सच भी है। Xbox Series X एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल गेमिंग कंसोल है। लेकिन यहाँ पे जब PlayStation 5 की अनाउंसमेंट हुई तो लोग और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो गए और PlayStation 5 ने इनफैक्ट अपने कंट्रोलर के फीचर्स को भी दिखाया, जिसका नाम haptic feedback, adaptive trigger, rumble technology. तो ये जो फीचर्स हैं ये PlayStation 5 के मेन फीचर्स में से आते हैं। लेकिन यहाँ पे शुरुआत में Xbox Series X बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, उसकी जो डाउनफॉल शुरू हुई तो वो उसके फर्स्ट इवेंट से शुरू हुई, जो Xbox Series X का फर्स्ट गेम शोकेस था, वहां से उसकी डाउनफॉल शुरू हुई। उस इवेंट ने लोगों को बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट कर दिया। वहां पे Xbox ने जो जो गेम दिखाए थे, जो Xbox Series X में आने वाले गेम्स थे, वो लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आए, वो कहीं से भी नेक्स्ट जनरेशन गेम नहीं लग रहे थे। और उसके बाद फिर PlayStation 5 की हाइप ज़्यादा क्रिएट होने लगी और PlayStation 5 का जो फर्स्ट हमें फ्यूचर ऑफ गेमिंग इवेंट दिखाया गया, उस इवेंट ने हमें स्टंट कर दिया। वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त इवेंट था, उसमें बहुत सारे हमें फर्स्ट पार्टी गेम्स भी देखने को मिले और एक तरीके से वो जैसा एक्सपेक्ट किया गया था वैसा ही इवेंट निकला। लेकिन उसके बाद फिर Xbox ने दोबारा से अपना एक गेम शोकेस किया रिसेंटली और उस गेम शोकेस में उन्होंने अपना मेन ट्रिपल ए टाइटल, जिसकी वजह से बहुत लोग Xbox Series X purchase करते हैं, हेलो इन्फिनिट, जो Xbox Series X का मेन पिलर था, उसको दिखाया गया। लेकिन वो बहुत बड़ा एक डिसअपॉइंटमेंट निकला, उसके विजुअल और ग्राफिक्स क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बेकार थे। हेलो इन्फिनिट का ग्राफिक्स ऐसा लग रहा था जैसे मैं कोई PlayStation 3 का गेम खेल रहा हूँ। तो एक तरीके से दोनों Xbox Series X के गेम शोकेस बहुत ही ज़्यादा बेकार और डिसअपॉइंटिंग रहे। देन हमें फाइनली PlayStation 5 का एक लास्ट गेम शोकेस देखने को मिला और इस गेम शोकेस ने बहुत ही लोगों को शॉक कर दिया, क्योंकि इस गेम शोकेस में हमें गॉड ऑफ वॉर रैग्नारोक का टीजर देखने को मिला, जो कि one of the most biggest triple A game है सोनी का। और बहुत लोग गॉड ऑफ वॉर की ही वजह से PlayStation के सीरीज को परचेस करते हैं, क्योंकि गॉड ऑफ वॉर जो है PlayStation का एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइज है। तो अब इतना सब कुछ होने के बाद बहुत लोग अब ये समझ चुके थे कि अब Xbox Series X ज़्यादा सेल नहीं होगा और PlayStation 5 एक सक्सेसफुल गेमिंग कंसोल बन चुका है, Xbox Series X पहले से ही बीट हो गया है। लेकिन इसी वजह से अब Microsoft ने एक न्यू strategy अपनाई है और ये एक बहुत बड़ा स्टेप लिया है। इस बार Microsoft ने Bethesda game सॉफ्टवेयर के पेरेंट कंपनी ZeniMax मीडिया को परचेस कर लिया है और वो भी 7.5 बिलियन डॉलर्स में ये डील हुई है, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है। और इस डील से Xbox Series X को बहुत बड़ा पुश मिलने वाला है, क्योंकि Bethesda सॉफ्टवेयर के अंदर बहुत सारे गेम्स आते हैं जो उन्होंने बनाया है, जैसे Dishonored, Elder Scroll, Doom, Fallout और वुल्फेनस्टाइन। ये सारे एक सक्सेसफुल गेम हैं और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर भी हैं। इनफैक्ट डिसऑनर्ड तो बहुत लोग खेलते हैं, डूम्स काफ़ी लोग खेलते हैं। तो एक तरीके से बहुत सारे गेम्स के वैरायटी अब Xbox Series X के अंदर आ चुके हैं। अब Xbox Series X में ये सारे गेम एक्सक्लूसिव हो सकते हैं, यानी कि अब फ्यूचर में आपको Xbox Series X और पीसी पे ये सारे गेम्स एक्सक्लूसिव देखने को मिलेंगे, क्योंकि प्ले स्टेशन की हमेशा से विनिंग strategy यही रही है कि एक्सक्लूसिव गेम्स ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करें, और ये strategy अब Microsoft भी करने वाला है। और यहाँ पे ऑफिशियली उन्होंने जेनिमैक्स मीडिया को परचेस कर लिया है, जो कि Bethesda की पेरेंट कंपनी है। अब ये सारे गेम्स Xbox Series X में एक्सक्लूसिव आएंगे, बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि प्ले स्टेशन के अपने कुछ ट्रिपल ए गेम्स एक्सक्लूसिव हैं। तो यहाँ पे Xbox Series X purchase करने के लिए भी लोगों को कंसर्न करना पड़ेगा कि हाँ Xbox Series X में ये सारे गेम्स एक्सक्लूसिव हैं और अगर मैं Xbox Series X purchase करूँगा तो ही मैं ये सारे गेम्स को खेल पाऊँगा। तो इसलिए Xbox Series X ने इस कंपनी को 7.5 बिलियन डॉलर में परचेस किया है। लेकिन Xbox यहीं रुकने वाला नहीं है, क्योंकि Xbox के सीईओ ने ऑफिशियली इस बात की कंफर्मेशन की है कि we are not done yet. तो इसका मतलब कि अभी भी वो ख़त्म नहीं हुआ है, वो अभी भी और स्टूडियोज़ को परचेस करने की सोच रहे हैं। अब रूमर ये भी निकल के आ रही है कि Microsoft अब सेगा कंपनी को परचेस करेगा। सेगा कंपनी video game का one of the most biggest company है और सोनिक जो फ्रेंचाइज है वो इसी का है। इसके अलावा भी बहुत सारे सेगा के गेम हैं, पॉपुलर गेम है जो कि एक्सक्लूसिव हो सकते हैं Xbox Series X के लिए, लेकिन अभी इन्होंने परचेस नहीं किया है सेगा को, ये रूमर निकल के आ रही है। लेकिन मुझे लगता है अब परचेस कर सकते हैं ये लोग, क्योंकि इन्होंने अब जेनिमैक्स मीडिया को जब परचेस कर लिया है तो वो सेगा को भी परचेस कर सकते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी डील होने वाली है। तो इस strategy के थ्रू अब Xbox Series X अपने एक्सक्लूसिव और फर्स्ट पार्टी गेम्स को एक्सपैंड कर रहा है सोनी की तरह। अब फ्यूचर में कंपटीशन काफी ज्यादा टफ होने वाला है सोनी के लिए, क्योंकि Xbox Series X के अपने कुछ ट्रिपल ए एक्सक्लूसिव गेम्स आने वाले हैं जो कि सोनी के एक्सक्लूसिव गेम से कम्पीट करेंगे। अगर आपको कंसोल परचेस करना है तो आपको देखना पड़ेगा आपको कौन सा गेम खेलना है, उसी गेम के लिए आपको कंसोल परचेस करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों कंसोल्स के अपने अपने अब एक्सक्लूसिव गेम्स आने वाले हैं। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्या आप अभी भी PlayStation 5 परचेस करेंगे या फिर अब आप Xbox Series X purchase करेंगे, क्या आपने अपना इरादा बदला है या नहीं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि आने वाली अपकमिंग सारी गेमिंग न्यूज़ रिलेटेड वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.